चलो तो स्टार्ट करें। देखो कल जो मैंने आप लोगों को रिएक्शन होमवर्क दी थी वो आप लोगों ने कर ली है। एक बार मैं बैलेंस करके बता रहा हूँ, पूरे मेथड सारी स्टेप फॉलो नहीं करूंगा, एक ही जगह पे सारा कर दूंगा, है ना। आप लोग क्रॉस चेक करते रहो किसका गलत है किसका सही है ना। देखो सबसे पहला होमवर्क क्या था, मैंने आपको दिया था MnO4 negative किससे रिएक्ट कर रहा था, Fe2 positive से, और एसिडिक मीडियम था बेटे, और बना रहा था Mn2 positive plus Fe3 positive. देखो सबसे पहला काम क्या था, वैलेंसी फैक्टर निकालना। देखो वैलेंसी फैक्टर कैसे निकालेंगे, जब Mn है तो Mn के ऊपर कितना चार्ज, +7। देखो Mn2 positive के पास कितना चार्ज, 2 पॉजिटिव। अब कई बार क्या है ना, बच्चे क्या सोचते हैं, सर जैसे Mn के ऊपर 2 पॉजिटिव है तो आपने 2 पॉजिटिव चार्ज समझ लिया, तो सर ऐसे MnO4 के ऊपर भी तो नेगेटिव चार्ज है, नेगेटिव क्यों नहीं समझा? ये डाउट आते हैं बच्चों के ऐसे कि MnO4 negative है तो आपने -1 चार्ज क्यों नहीं लिया? क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ एक एलिमेंट को देख रहे हैं। यहाँ पे Mn अकेला था, लेकिन यहाँ पे दुकेला है, दुकेला भी नहीं है, पचेला है, 4 ऑक्सीजन और एक Mn है ना। तो अब आपको निकालना पड़ेगा, ठीक है। देखो कितना हुआ डिफरेंस वैलेंसी फैक्टर का, 7 - 2 is 5 और Mn कितना है 1, तो वैलेंसी फैक्टर कितना आया 5। जरा देखो क्या यहाँ पे +7 से +2 जा रहा है, +7 से +2 जा रहा है, इसका मतलब क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन नंबर कम हो रहा है। ऑक्सीडेशन नंबर कम हो रहा है, इसका मतलब क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है। अगर रिडक्शन हो रहा है तो किसका रिडक्शन हो रहा है, Mn का रिडक्शन हो रहा है। देखो Fe2 positive से जा रहा है Fe3 positive, क्या लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है, क्या ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ रहा है, तो क्या ऑक्सीडेशन हो रहा है? अरे बोलो। चलो तो देखो कितने का डिफरेंस आया बेटे, 1 का, और Fe भी कितना है 1, तो वैलेंसी फैक्टर कितना आया 1। नाउ अब क्या बोलते थे, cross multiply the valency factor on reactant side. तो रिएक्टेंट में तो ये दोनों है, तो इसका 1 F इससे मल्टीप्लाई होगा, इसका 5 इससे मल्टीप्लाई होगा, और देखो क्या बना, MnO4 negative plus 5 Fe2 positive gives Mn2 positive plus Fe3 positive। बोलो यही हुआ। अब एक चीज समझो, इसके बाद हम क्या करते थे, balance all the atoms other than oxygen and hydrogen. तो यार Fe यहाँ पे 5 है तो यहाँ पे भी क्या लिख दो, 5 लिख दो। Mn 1 था तो 1 का 1 है, इतना तो करेक्ट है। अब balance oxygen by adding water, बोलो यहाँ कितने ऑक्सीजन, 4, यहाँ कितने, 0, यानी कहाँ पर ऑक्सीजन कम है, उस तरफ प्रोडक्ट साइड, और कितने ऑक्सीजन कम है, 4 ऑक्सीजन कम है, तो 4 क्या जुड़ गया, पानी।
बोलो छोड़ा। अब क्या करेंगे, balance hydrogen by adding H positive ion। बोलो यहाँ पे कोई H positive ion है क्या? यहाँ पर है। यहाँ पे कितने हाइड्रोजन है? 4 2 जा, तो इसका मतलब 8 H positive ion कहाँ जुड़ेंगे? यहाँ जुड़ेंगे। और ये देखो आपकी रिएक्शन हो गई है बैलेंस। बोलो किस किस की सही है? 1 2 3 4 5 6 7, शाबाश, सही है शिखा बेटा, शाबाश। चलो बोलो है आसान। चलो नेक्स्ट आ जाए, नेक्स्ट देखते हैं सेकंड। तीन ही इक्वेशन दी थी शायद मैंने, है ना। तो नेक्स्ट क्या थी? MnO4 negative और I negative. Acidic medium में क्या बना रहा है? Mn2 positive plus I2। बोलो यही था क्या? फिर से Mn के ऊपर चार्ज +7, +7 से कहाँ गया? +2। वैलेंसी फैक्टर कितना आया? 5 इंटू 1, क्योंकि एक मैग्नीज था तो वैलेंसी फैक्टर 5। आयोडीन के ऊपर चार्ज है -1, लेकिन आयोडीन नेचुरल फॉर्म में कैसे मिलता है? I2, और जब वो नेचर की फॉर्म में मिल रहा है तो उसमें क्या आएगा? 0। नेचुरल फॉर्म में 0 ही होता है, पढ़ाया मैंने पिछले लेक्चर में। कितने का डिफरेंस आया? 1, तो वैलेंसी फैक्टर कितना हो गया? 1। आयोडीन भी कितना है? टोटल आ गया 1। Now again cross multiply the valency factor, valency factor cross multiply करो तो देखो क्या बना, MnO4 negative plus I negative. अब आई से किसका मल्टीप्लाई हुआ? 5 का। MnO4 से किसका मल्टीप्लाई हुआ? 1 का। गिव्स Mn2 positive plus I2। यहां लिख दूं, देखो यहां लिख देते हैं MnO4 negative plus 5 I negative gives Mn2 positive plus I2। Now balance all the atoms other than hydrogen and oxygen। तो बैलेंस कर दो भाई, यहाँ 5 है यहाँ 2 है, 5/2 लिख दूं, 5/2 लिख सकते हैं, है ना। तो 5/2 लिखा, 2 से 2 कट गया, क्या बचा? सिर्फ 5 बचा, आयोडीन बैलेंस हो गया। आप एक तरीका और कर सकते हो कि यहाँ पे 10 कर दो और वहां 5 लिख दो, आखिर में क्या होगा? ये 2 या मल्टीप्लाई तो होगा, आखिर में वही चीज होगी दोबारा भी। तो आप ऐसे भी कर सकते हो। Now balance oxygen by adding जल, हाँ बाय एडिंग जल। तो यहाँ पे ऑक्सीजन कितने हैं? 4, वहां ऑक्सीजन कितने हैं? तो कितना पानी आया? 4 वाटर आ गए, दिखा। अब आगे देखो, balance hydrogen by adding H positive ion। तो भैया हाइड्रोजन कितने हैं वहां? 4 2 8, तो यहाँ पे क्या आया? 8 H positive ion. लेकिन हम लोग नॉर्मली रिएक्शन को फ्रैक्शन में नहीं लिखते हैं, तो रिएक्शन को फ्रैक्शन में नहीं लिखेंगे तो इस 2 से सबको मल्टीप्लाई कर दो। जो डिवाइड में 2 है, यानी पूरी रिएक्शन को 2 से मल्टीप्लाई करो ताकि 2 कट जाए। तो कितना आ गया? 16 H positive plus 2 MnO4 negative plus 5 10, हाँ 10 I negative gives 2 Mn 2 positive plus 5 I2 plus 8 H2O। बोलो आया है आसान, कर सकते हैं, कोई डाउट? पता चला? बोलो किस किस का सही है? 1 2, अरे वाह, 1 2 3 4 5 6, जिसे मल्टीप्लाई नहीं किया फ्रैक्शन में छोड़ा तो भी कोई बात नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना, ठीक है। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट बोलो, नेक्स्ट क्या है?
H2S।
MnO4 negative plus H2S,
नहीं, यही था।
H2S ही तो है बेटे, गिव्स Mn2 positive plus S। मैंने क्या बोला था, H2S से S बन रहा है, ये वाला जगह कम है तो ये वाला पार्ट मैं लिख नहीं रहा हूँ, तो आप लोग लिख लेना खुद से। ये बोला था, खाली एक में कैसे करा दोगे भाई?
सर इसलिए मेरी ये हुई नहीं।
हाँ इसलिए ये हुई नहीं, ये बोला था ना मैंने, हाँ हो गई ना, हाँ तो ध्यान रखना है। चलो तो ये वाली एक बार अगर ऐसे नहीं लिखी है तो ऐसे लिख के एक बार करके देखो फटाफट, चलो ट्राई मारो जल्दी से, चलो तो करके देखें। देखो यहाँ पर Mn से Mn2 positive, ये +7 है, अगेन वैलेंसी फैक्टर कितना आएगा, 5 आएगा। देखो सल्फर, सल्फर के ऊपर यहाँ कितना चार्ज है, हाँ कितना, -2, और यहाँ कितना है, 0 है। तो देखो -2 से क्या जा रहा है, 0, दिख रहा है, यानी क्या हो रहा है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, oxidation. और देखो कितना आया वैलेंसी फैक्टर, 2 - 0 2 आया। देखो कितने सल्फर है, 1, तो इंटू 1, तो वैलेंसी फैक्टर कितना आया, 2 आया। Now cross multiply the valency factor, तो देखो क्या हो जाएगा, 2 MnO4 negative plus 5 H2S gives Mn2 positive plus sulphur. Now balance all the atom other than oxygen and hydrogen. तो देखो यहाँ 2 Mn है तो यहाँ पे भी कितने आ गए, 2 Mn आ गए। देखो 5 सल्फर है तो यहाँ पे भी क्या आ गए, 5 सल्फर आ गए। बोलो दिख रहा है, आसान है। अब देखो इसके बाद आप लोग क्या करोगे, जब 5 सल्फर आ गए अब बैलेंस करोगे oxygen, balance oxygen by adding water. देखो यहाँ कितने ऑक्सीजन है, 4 2 ज़ा 8, यहाँ कितने ऑक्सीजन है, 0, तो इसका मतलब यहाँ कितने वाटर आए, 8 वाटर आ गए। कितना पानी आया, 8 पानी। बोलो यही आया। अब क्या करोगे, बैलेंस हाइड्रोजन। चलो दोनों तरफ हाइड्रोजन देखो, यहाँ बोलो हाइड्रोजन कितने, 5 2 ज़ा 10, यहाँ कितने, 8 2 ज़ा 16। बोले अरे भाई कितने हाइड्रोजन कम है, 6, तो 6 हाइड्रोजन कहाँ आएंगे, 6 H positive आए। बोलो यही होगी, बोलो सबकी यही आई है। 6H positive plus 2 MnO4 negative plus 5H2S gives 2 Mn2 positive plus 5S plus 8H2। बोलो किस किस की आई है? हाथ उठाओ। 1 2 3 4 5 6 7। बोलो कर लोगे बैलेंस? है आसान, पक्का आसान है। चलो अब बात करते हैं किसके बारे में, एस बेसिक मीडियम के बारे में, है ना। एसिडिक पढ़ लिया, अब बेसिक के बारे में बात करते हैं। तो रिएक्शन को हम लोग बैलेंस कर रहे हैं किसमें, बेसिक मीडियम में, है ना। देखो स्टेप वाइज बैलेंस करने की जरूरत नहीं है अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो। अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो आपको स्टेप्स फॉलो करने की जरूरत ही नहीं है, मतलब बार बार नहीं लिखनी इक्वेशन। देखो मैं क्या कर रहा हूँ, एक बार वैलेंसी फैक्टर निकाला, फिर एक ही में सारे बैलेंस कर रहा हूँ ना। तो जैसे जैसे आपकी प्रैक्टिस बढ़ेगी ना, वैसे वैसे आप भी ऐसे ही बैलेंस करने लगोगे। चलो अब करते हैं इन बेसिक मीडियम भाई, ये इंपॉर्टेंट है भाई, in basic medium, basic medium. अभी तो जब मैं आपको रिडॉक्स टाइट्रेशन कराऊंगा ना इसमें, तब ये बहुत हेल्पफुल है, इसलिए रिएक्शन balancing करनी आनी चाहिए ना। देखो बेसिक मीडियम में मैं आपको बोला MnO4 negative react कर रहा है I negative से, और वो बना रहा है MnO4 2 negative plus IO3 negative. बड़ी ही अच्छी इक्वेशन है भाई, बहुत अच्छी इक्वेशन है। जैसे ही मैं आपको oxidation number से रिएक्शन balancing करना सिखाऊंगा, आपका होमवर्क क्या रहेगा, NCERT खोलोगे, जितनी भी रिएक्शन balancing है सबको आप लोग oxidation number method से करोगे और करके लाओगे और फिर मुझसे पूछोगे, और जो नहीं हुआ वो मुझसे पूछना, अपने आंसर्स क्रॉस चेक करना, ठीक है। अब ये आपको करना है, रिडॉक्स के लिए NCERT ज़्यादा कुछ नहीं करना, NCERT कर लो सब हो जाएगा, ठीक है। चलो देखो सबसे पहले अगेन Mn के ऊपर +7 चार्ज, लेकिन यहाँ Mn के ऊपर +6 चार्ज निकाल लो। Mn को क्या लिया, X plus 4 oxygen, oxygen के ऊपर -2 चार्ज इक्वल टू पूरे मॉलिक्यूल के ऊपर -2, तो x minus 4 2 8 equal to -2, तो x equals to -2 plus 8 is +6। दिखा। आयोडीन के ऊपर चार्ज निकालो यहाँ, x plus 3 oxygen, oxygen के ऊपर चार्ज -2 इक्वल टू -1, तो x minus 3 2 6 equal to -1, x equals to +5। तो देखो यहाँ आयोडीन पे +5, यहाँ आयोडीन पे कितना -1। अब यहाँ तुम लोग है ना वैलेंसी फैक्टर निकालने में गलती करोगे। देखो कैसे, देखो ध्यान से। सबसे पहले Mn +7 से गया बेटा +6, बोलो कितने का डिफरेंस, 1 का। Mn भी कितना 1, तो वैलेंसी फैक्टर कितना आया 1। आयोडीन के ऊपर कितना चार्ज, -1, कितना चार्ज -1, -1 से कितना गया +5। बोलो कितना हुआ वैलेंसी फैक्टर, हाँ 6 हुआ।
6 इलेक्ट्रॉन हो रहे हैं। देखो -1 था तो एक तो -1 आ गया, यानी एक इलेक्ट्रॉन तो एक्स्ट्रा आ गया, और 5 और निकले तो -1 से 5 और निकल गए, तो कितने का डिफरेंस आया? 6 का आया, यानी -1 फिर +1 +2 +3 +4 और +5, 1 2 3 4 5 6, तो 6 इलेक्ट्रॉन निकाले हैं। कितने निकाले? 6 इलेक्ट्रॉन निकाले कायदे में। पता चल रहा है? तो यहीं पे गलती करोगे आप, क्या करोगे 5 - 1 4 कर दोगे तो 4 नहीं होगा, कितना होगा बेटा? 6 होगा। इंटू आयोडीन कितना? 1, तो वैलेंसी फैक्टर कितना? 1। सारी स्टेप्स एसिडिक मीडियम वाली ही होंगी, सारी स्टेप एसिडिक मीडियम वाली ही होंगी, बस लास्ट में एक स्टेप चेंज करेंगे। तो देखो यार ध्यान से, cross multiply the valency factor, तो मैंने वैलेंसी फैक्टर को क्रॉस मल्टीप्लाई किया, 6 MnO4 negative plus 1 into I, तो I negative gives MnO4 2 negative plus IO3 negative, दिख रहा है? अब क्या होगा? Balance all the atoms other than oxygen and hydrogen. तो चलो बैलेंस करो। देखो यहाँ पर Mn कितने हैं? 6, तो यहाँ पे भी कितने हो जाएंगे? 6। आयोडीन एक है, एक का एक ही है। Now after that balance oxygen by adding water. बोलो यहाँ कितने ऑक्सीजन है? 6 4 जा 24। बोलो यहाँ कितने ऑक्सीजन है? 6 4 जा 24 प्लस 3 कितना है बेटा? 27। कितने वाटर, कितने ऑक्सीजन का डिफरेंस? 3। 27 माइनस 24 कितना हुआ? 3। किस तरफ कमी है? रिएक्टेंट साइड। तो आप ऐसे लिख सकते हो 6 MnO4 negative plus I negative plus 3 पानी gives 6 MnO4 2 negative plus IO3 negative. बोलो लिख सकते हो। Now balance hydrogen by adding H positive ion. बोलो यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हैं? 6, 3 2 जा 6, 6 ही है ना। यहाँ बोलो हाइड्रोजन कितने हैं? 0 दिख रहे हैं, तो इसका मतलब 6 हाइड्रोजन कहाँ जुड़ेंगे? Product side. That is मैं लिख सकता हूँ 6 H positive ion. बोलो क्या रिएक्शन बैलेंस हुई? लेकिन ये तो एसिडिक मीडियम में हुई और हमें किसमें करनी है? बेसिक। तो चारों स्टेप एसिडिक वाली होंगी, बस स्टेप नंबर 5, बस स्टेप नंबर 5 टू बैलेंस या to remove H positive ion add equal number of OH negative ion on both side, on both side. तो दोनों तरफ किसको ऐड करोगे? OH नेगेटिव. जरा बताओ H positive कितने हैं? 6 है। अगर H positive 6 है तो दोनों तरफ OH नेगेटिव भी कितना ऐड करूं? 6। तो देखो ऐसे लिख दूं 6 MnO4 negative plus I negative plus 3H2O plus 6OH negative gives 6 MnO4 2 negative plus IO3 negative plus 6H positive plus 6H plus 6OH negative। बोलो लिख सकता हूं? अरे बोलो। देखो 6H positive और 6OH negative ने मिलके क्या बनाया? 6H2O। दिखा? यहां पे कितने पानी? 3। क्या 3 से 3 कट गए? अरे बोलो, 3 से 3 कट गए तो रिएक्शन क्या बची? 6 MnO4 negative plus I negative plus 6OH negative gives 6 MnO4 2 negative plus IO3 negative plus 3H2O। और अब आपकी रिएक्शन हो गई है बैलेंस। तो बेसिक मीडियम में क्या करना है? बेसिक मीडियम में बस एक ही काम करना है। क्या काम करना है बेसिक मीडियम में? जैसे ही H positive balance हो जाए, यानी रिएक्शन बैलेंस हो, तो दोनों तरफ बस क्या करो, OH OH को इक्वली ऐड कर दो। बोलो कर पाओगे? अरे बोलो। तो फटाफट से नोट करो, फिर एक क्वेश्चन आपको देता हूँ, करो नोट। चलो तो मैं आपको रिएक्शन देता हूँ, देखो आप लोग उसको बैलेंस करो, है ना। देखो आपको मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, आप लोग इसको बैलेंस करो, जरा देखते हैं कौन बैलेंस कर पाएगा। आपकी इक्वेशन है MnO4, आपका क्वेश्चन है MnO4 negative plus I negative gives MnO2 plus I2, और बेसिक मीडियम, कैसा मीडियम है? Basic medium. चलो करो जरा बैलेंस। चलो तो देखो एक बार मैं बैलेंस करता हूं, आप लोग देखो, ठीक है, सबका आ गया है। एक बार देखो चेक करते हैं, Mn के ऊपर +7 चार्ज, यहाँ Mn के ऊपर +4 चार्ज, आयोडीन पे नेगेटिव और यहाँ 0। देखो कितने का डिफरेंस आया, 7 में 4 गए तो 3, तो वैलेंसी फैक्टर 3। यहाँ कितने का डिफरेंस आया, -1 से 0, तो वैलेंसी फैक्टर कितना हुआ 1। Now cross multiply the valency factor, cross multiply किया तो देखो क्या आया, MnO4 negative plus 3 I negative gives MnO2 plus I2। Now balance यहां तक हो गया, वैलेंसी फैक्टर मल्टीप्लाई हो गए, balance all the atoms other than oxygen and hydrogen. तो Mn तो बैलेंस है, लेकिन आयोडीन या 3 है या 2 है, तो क्या आप इसके आगे ऐसे लिख सकते हो 3/2 I2। देखो 2 से 2 कट गया तो कितना बचा, 3 ही तो बचा, तो 3 आई नेगेटिव यहाँ और 3 आयोडीन यहाँ। बोलो समझ पा रहे हो? नाउ इसके बाद क्या था, balance oxygen by adding water. देखो चेक करो यहाँ कितने ऑक्सीजन है, 4, यहां बोलो कितने हैं, अरे बोलो कितने हैं? 2। तो इसका मतलब 2 ऑक्सीजन कहां पे कम है? प्रोडक्ट साइड, यानी कितने वाटर जुड़े प्रोडक्ट साइड? ऐसे लिख ले, MnO4 negative plus 3I negative gives MnO2 plus 3/2 I2 plus 2H2O। दिख रहा है? अब क्या होगा, बैलेंस करो हाइड्रोजन, यहां बोलो हाइड्रोजन कितने? 0, यहां कितने? 4, तो 4H positive यहां पे ऐड हो गए, तो देखो 4H positive कर दिए ऐड। लेकिन मीडियम तो कैसा है? बेसिक, और बेसिक मीडियम में तो क्या करना पड़ेगा, जितने H positive है उतने ही दोनों तरफ OH नेगेटिव ऐड करने पड़ेंगे। देखो लिखा है ना, तो 4H positive है तो यहां पे लिख दो 4H positive plus 4 OH negative plus MnO4 negative plus 3I negative gives MnO2 plus 3/2 I2 plus कितने पानी? 2H2O। दिख रहा है? अब जरा बताओ 4H positive और 4 OH नेगेटिव मिलके क्या बनाएंगे? 4 वाटर। बोलो हाँ या ना? देखो 2 वाटर से 2 वाटर कट गए, मैंने OH दोनों तरफ ऐड किए तो 4 OH नेगेटिव यहाँ पे भी होंगे, 4 OH इधर तो 4 OH उधर, 2 पानी से 2 पानी कट गए, यानी वहां का जल जल गया है ना, खत्म हो गया। तो क्या बचा? देखो MnO4 negative plus 3I negative plus कितने वाटर? 2 वाटर, तो 2H2O gives MnO2 plus 3/2 I2 plus 4 OH negative. बोलो दिख रहा है? यहां तक भी रिएक्शन छोड़ सकते हो, गलत नहीं है, लेकिन हम फ्रैक्शन में नॉर्मली नहीं छोड़ते, तो इसलिए इस 2 को क्या करेंगे, डिवाइड में पूरी इक्वेशन से डिवाइड कर दो। जैसे 2 को पूरी इक्वेशन से डिवाइड करूंगा तो क्या रहेगा, 2 MnO4 negative plus 6 I negative plus 4 H2O gives 2 MnO2 plus 3 I2 plus 8 OH negative. And अब आपकी रिएक्शन हो गई है बैलेंस। बोलो समझ आया? बोलो क्या आप इसको बैलेंस कर सकते हो? कर लोगे? एक और क्वेश्चन दूं, चलो एक बार देखो, जिसका नहीं हुआ है वो नोट कर लो। चलो एक और दे दूं, देखो अब इसको करो आप लोग, आपका क्वेश्चन है। अब क्या एसिडिक मीडियम में दे रहा हूँ, कब तक बेसिक में करोगे? एक एसिडिक में करो, थोड़ा सा वेरिएशन दे रहे हैं। हमारा क्वेश्चन है Cr2O7 2 negative plus SO3 2 negative, acidic medium में बना रहा है Cr3 positive plus SO4 2 negative. ठीक है, अब आप करो इसको बैलेंस, एसिडिक मीडियम करो।
चलो तो करके देखें। देखो बहुत लल्लू सा क्वेश्चन है यार। देखो तुम लोग इस बात को याद रखो, जितना तुम प्रैक्टिस कर लोगे ना और जितना ज्यादा तुम कॉन्शियसली कर लोगे, ये तुम्हारी प्रॉपर्टी है ना, लिविंग बीइंग की प्रॉपर्टी क्या होती है? कॉन्शियसनेस, है ना। तो जितना कॉन्शियसली तुम क्वेश्चंस करोगे ना उतना तुम अच्छा कर पाओगे। ऐसा नहीं होना चाहिए कि तुम क्वेश्चन कर रहे हो सपनों में खो रहे हो, है ना। पता चल रहा है? तो ध्यान दो यार। देखो क्रोमियम यहां लिख देता हूं, chromium Cr2O7 2 negative plus SO3 2 negative gives Cr3 positive plus SO4 2 negative। सबसे पहला काम वैलेंसी फैक्टर, क्रोमियम के ऊपर निकालोगे तो +6 आएगा। यार ऑक्सीडेशन नंबर निकालना मैंने सिखाया है, एक नहीं कम से कम 15-20 मॉलिक्यूल के निकाले, और यहाँ पे जितने भी आ रहे हैं ना सबके निकाल चुके हो तुम लोग। तो प्रैक्टिस ऐसी रखो कि जल्दी जल्दी निकाल लो, इतना टाइम लगना ही नहीं चाहिए। ऑक्सीडेशन नंबर निकालने के लिए पेन और कॉपी की नीड नहीं होनी चाहिए, वो दिमाग में देखते ही हो जाने चाहिए, समझ रहे हो? तो देखो यहाँ +6 है, सल्फर पे निकालोगे तो +4 आएगा, क्रोमियम पे +3 है ही, अगेन सल्फर पे निकालोगे तो यहाँ पे +6 आएगा। नहीं है तो देख लो, इस सल्फर को एक्स मानो, +4 ऑक्सीजन, ऑक्सीजन के charge -2 equal to -2, x -8 equals to -2, x equals to -2 plus 8 equals to +6। आ गया ना? कितनी बार सिखाऊंगा, है ना आसान। चलो वैलेंसी फैक्टर निकालो। देखो +6 से जा रहा है कहां पर? +3। अगर +6 से +3 जा रहा है तो कितने का डिफरेंस? 3 का डिफरेंस। लेकिन क्रोमियम कितने हैं? 2, तो कितना आ गया? 6। सल्फर +4 से जा रहा है +6, कितने का डिफरेंस? 2 का। कितने सल्फर हैं? 1, तो वैलेंसी फैक्टर कितना आया? 2। Now cross multiply the valency factor on reactant side. तो देखो 2 का यहां मल्टीप्लाई हुआ और 6 का यहां, तो देखो क्या आया? 2 Cr2O7 2 negative plus 6 SO3 2 negative gives Cr3 positive plus SO4 2 negative. Now balance all the atoms other than oxygen and hydrogen. तो देखो क्रोमियम कितने? 2 2 जा 4, सल्फर कितने हैं? 6। नाउ उसके बाद बैलेंस ऑक्सीजन बाय एडिंग, हाँ जल, तो ऑक्सीजन गिनो। अब तुम गलती क्या करोगे, देखो तुम बोलोगे 2 7 जा 14, इसको भूल जाओगे, तो 6 3 जा 18। बोलो 18 प्लस 14 कितना हुआ? 32। यहां बोलो ऑक्सीजन कितने? 6 4 जा 24। बोलो कितने का डिफरेंस आया? 8 का, 8 का डिफरेंस। तो इसका मतलब 8 ऑक्सीजन कम है, किस तरफ? रिएक्टेंट साइड, प्रोडक्ट साइड, किस तरफ? Product side. तो क्या आप 8 वाटर लिख सकते हो? बोलो हाँ या ना।
अब बोलो H positive देखो, बोलो यहाँ H positive अब कितने हो गए, 8 2 जा 16। यहाँ बोलो कितने हुए, 0। तो कितने H positive जोड़ोगे, 16H, हाँ 16H positive जोड़ोगे। लेकिन अब देखो क्या सारी रिएक्शन 2 से डिवाइड हो रही है? आप यहां तक छोड़ दोगे, गलत नहीं है, एकदम सही है, कोई गलत नहीं कहेगा, है ना। लेकिन अगर मैं इसको और अच्छा कर सकता हूं तो मैं कोशिश करूंगा और अच्छा कर लूं। अब मुझे साफ साफ दिख रहा है 16 2 6 4 6 8 सबके सब 2 से डिविजिबल है, तो 2 से डिवाइड कर दो। तो 2 से इसको डिवाइड किया तो Cr2O7 2 negative, 2 से इसको डिवाइड किया तो 3 SO3 2 negative, 2 से इसको डिवाइड किया तो 8H positive gives, 2 से इसको डिवाइड किया तो 2 Cr3 positive plus 2 से इसको डिवाइड किया तो 3 SO4 2 negative plus 2 से इससे डिवाइड किया तो 4 S2, और आपकी रिएक्शन क्या हो गई, बैलेंस। बोलो पता चला? बोलो है आसान, कर पाओगे, कर लोगे। नेक्स्ट लेक्चर में आयन इलेक्ट्रॉन मेथड से बैलेंस करेंगे, यानी हाफ रिएक्शन मेथड से बैलेंस करेंगे। वहीं पे मैं आपको डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन भी बैलेंस करनी सिखाऊंगा, है ना। तो आज के लिए इतना ही करें, चलो तो नोट कर लो एक बार।